सर, जब कोई हमारे साथ कुछ गलत करता है या कोई गलत व्यवहार करता है तो हमारे मन में दुश्मनी और नाराज़गी होती है।
अरे, हमें मुकदमा दायर करना चाहिए।
नहीं, एक मामूली अर्थ में, अगर वे हमारे साथ दुर्व्यवहार या गलत करते हैं तो कभी-कभी हमारे मन में उनके लिए नाराज़गी या दुश्मनी होती है और कभी-कभी हम उन्हें माफ़ करके बात वहीं छोड़ देते हैं। तो मेरा सवाल है, हम एक लकीर कहाँ खींचे ताकि गलती करने वालों को उसकी गलती के लिए जिम्मेदार ठहरा सके और उसे हमें कब माफ़ करना चाहिए और कब बात वहीं छोड़ देनी चाहिए, यही प्रश्न है।
देखिए, बात दूसरे इंसान की नहीं है। आपको दो में से एक चुनना है। अगर आप चुन सकते, अभी आप सभी को चुनना हो
If you are given a choice,
कि आप या तो खुशी और आनंद से या फिर दुख, गुस्से, तनाव और नाराज़गी में जी सकते हैं। आपका स्वाभाविक चुनाव क्या होगा? आप चुन लीजिए, मैं आशीर्वाद देने वाला हूँ।
what is your natural choice?
आनंद, है ना? क्योंकि हर इंसान अपने लिए सबसे ऊँचा सुख तलाश रहा है। आप इसे खुशी या आनंद कह सकते हैं, ये बस शब्द हैं। मुख्य रूप से हम अपने लिए सबसे ऊँचा सुख चाहते हैं। अगर आपका शरीर अच्छा महसूस करता है तो इसे सेहत कहते हैं। अगर वो बहुत बहुत अच्छा महसूस करता है तो उसे सुख कहते हैं। अगर आपका मन सुखद हो जाए तो इसे शांति कहते हैं। अगर वो बहुत सुखद हो जाता है तो उसे खुशी कहते हैं। अगर आपकी भावनाएँ मधुर हो जाएँ तो इसे प्यार कहते हैं। अगर वो बहुत मधुर हो जाएँ तो इसे करुणा कहते हैं। अगर आपकी जीवन ऊर्जाएँ ही सुखद हो जाएँ तो इसे आनंद कहते हैं। अगर वो बहुत सुखद हो जाएँ तो इसे परमानंद कहते हैं। और अगर आसपास का माहौल सुखद हो जाए तो हम इसे सफलता कहते हैं। सिर्फ़ आसपास सिर्फ़ आसपास का माहौल सुखद बनाने के लिए आपको इन सभी लोगों का सहयोग चाहिए, क्योंकि बाहरी स्थिति बनाने में कई ताकतें शामिल होती हैं। सभी को आप जानते भी नहीं। आप समझे? आप अपने लिए एक सुंदर स्थिति बनाना चाहते हैं। आपको यह भी नहीं पता कि उस क्षेत्र में कितनी शक्तियाँ काम कर रही हैं। अगर आप कुछ शक्तियों का लाभ उठा लें, अगर वो सहयोग करें तो चीज़ें होंगी, वो सहयोग ना करें तो नहीं होंगी। लेकिन सुखद शरीर के लिए, सुखद मन के लिए, सुखद भावना और ऊर्जा के लिए आप सौ फ़ीसदी जिम्मेदार हैं, है ना? आसपास स्थितियाँ बनाने के लिए आपको लोगों का सहयोग चाहिए, वरना ऐसा नहीं होगा। तो सिर्फ़ सफलता के लिए आपको सहयोग चाहिए। खुद को सुखद रखना सौ फ़ीसदी आप पर है। तो फ़िलहाल आप अच्छे से जानते हैं कि आप शांति चाहते हैं, लेकिन कोई कुछ कर रहा है, वो क्या कर रहे हैं? वही जो उन्हें सबसे अच्छे से आता है। आपको गाली दे रहे हैं। क्यों दे रहे हैं? क्योंकि वो वही जानते हैं।
हाँ या ना? वो जीवन को उतना ही जानते हैं, इसीलिए वो ऐसा कर रहे हैं। अगर आप नाराज़ हो जाएँ और सोचें कि उन्हें कुछ होगा, देखिए ये चीज़ें, गुस्सा, नाराज़गी और घृणा, ये सभी वो जहर हैं जो आप पीते हैं और किसी और के मरने की उम्मीद करते हैं। नहीं, जीवन ऐसे नहीं चलता। आप जहर पिएँगे तो आप मरेंगे। जीवन बिल्कुल न्यायपूर्ण है। आप जहर पिएँगे तो आप मरेंगे।
If you drink poison, you die.
पूरा न्याय है, है कि नहीं?
Very fair, isn't it so?
मैं जहर पीऊं, आप मर जाएँ, क्या ये इंसाफ है?
I drink poison and you die, is it fair?
तो जो लोग गुस्से, नाराज़गी और घृणा में हैं, वो यही कर रहे हैं।
So, people who are in anger, resentment, hatred, this is their thing. They are drinking poison.
वो जहर पी रहे हैं।
When I say poison, I am not saying in a moral sense.
जहर शब्द का प्रयोग मैं नैतिकता के अर्थ में नहीं कर रहा।
There is substantial medical evidence right now that we can show you with a blood test that five minutes before you take your blood test right now, five minutes you may remain in extreme anger and take your blood test, you will see you're chemically poisoned actually.
आज पर्याप्त मेडिकल प्रमाण मौजूद है कि आपके खून की जांच से बताया जा सकता है कि पांच मिनट आप अभी खून की जांच करें और पांच मिनट जबरदस्त गुस्सा करें, फिर खून की जांच करें। आप देखेंगे आप में असल में रासायनिक जहर है। तो आप असल में जहर पी रहे हैं।
So you're literally poisoning yourself, thinking it's going to hurt them.
आपको लग रहा है नुकसान उन्हें होगा, नहीं, इससे सिर्फ आपको नुकसान होगा।
No, it's only going to hurt you.
तो मुझे ये समझदारी नहीं लगती।
It doesn't make sense to me, that's all.
बात बस इतनी है।
It's not a morality, whether you should get angry or not get angry.
प्रश्न नैतिकता का नहीं है कि गुस्सा होना चाहिए या नहीं। अगर आप खुद को अस्त व्यस्त करना चाहते हैं तो मर्जी आपकी है।
It's up to you if you want to make a mess out of yourself.